नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सकट चौथ व तिल चौथ साल 2020 में कब मनाई जाएगी, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा और चंद्रोदय का समय क्या है और इसकी संपूर्ण पूजा विधि व व्रत कथा क्या होगी। पूरी जानकारी के लिए अंत तक इस वीडियो के साथ बने रहें। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, सकट चौथ का व्रत माघ मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है। इसे संकष्टी चतुर्थी व तिलकुट चौथ के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, संकष्टी का मतलब है संकट हरि है, यानी संकटों का हरण करने वाली चतुर्थी। यह व्रत स्त्रियां अपने संतान की दीर्घायु और सफलता के लिए करती हैं। इस व्रत के प्रभाव से संतान को रिद्धि सिद्धि की प्राप्ति होती है तथा उनके जीवन में आने वाली सभी विघ्न बाधाएं गणेश जी दूर कर देते हैं। इस दिन स्त्रियां पूरे दिन निर्जला व्रत रखती हैं और शाम को गणेश पूजन तथा चंद्रमा को अर्घ्य देने के पश्चात ही जल ग्रहण करती हैं। इस दिन संकट हरण गणपति का पूजन होता है। साथ ही इस दिन चंद्रमा की भी पूजा की जाती है। दोस्तों, साल 2020 में सकट चौथ का पर्व 13 जनवरी 2020 दिन सोमवार को मनाया जाएगा और चतुर्थी तिथि का प्रारंभ 13 जनवरी 2020 को शाम पाँच बजकर बत्तीस मिनट से लेकर चतुर्थी तिथि का समापन 14 जनवरी 2020 को दोपहर दो बजकर उनचास मिनट पर होगा और चंद्रोदय का समय रात आठ बजकर तैंतीस मिनट होगा। दोस्तों, प्रातःकाल नित्य कर्म से निवृत्त होकर विधि पूर्वक गणेश जी की पूजा करें। इसके बाद बालचंद्र गणेश का ध्यान करके पुष्प अर्पित करें। पूरे दिन गणेश जी के नाम का जाप करना विशेष फलदायी होगा और सूर्यास्त के बाद स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। अब अपनी घरेलू परंपरा के अनुसार विधिवत गणेश जी का पूजन करें। सर्वप्रथम ईशान कोण में एक लकड़ी की चौकी पर लाल या पीला रंग का वस्त्र बिछाकर गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करें। रोली अक्षत लगाएं, फल फूल माला चढ़ाएं। नैवेद्य के रूप में तिल तथा गुड़ के बने लड्डू, ईख, शकरकंद, अमरूद, गुड़ तथा घी अर्पित करें। धूप दीप जलाकर गणेश जी की विधिवत पूजा अर्चना करें। इस दिन कुछ घरों में तिल और गुड़ का बकरा बनाकर उसकी बलि भी दी जाती है। दोस्तों, पूजा के बाद शाम को चंद्रमा को अर्घ देकर ही व्रत तोड़ा जाता है।
चंद्रमा को शहद, रोली चंदन और रोली मिश्रित दूध से अर्घ दें। कुछ स्थानों पर व्रत तोड़ने के बाद महिलाएं सबसे पहले शकरकंद का प्रयोग करती हैं। इस दिन महिलाएं समूह में एकत्र होकर भगवान गणेश जी की कथा भी सुनती हैं। दोस्तों, सकट चौथ के व्रत की कथा इस प्रकार है। एक साहूकार और एक साहूकारनी थे। वह धर्म पुण्य को नहीं मानते थे, इसके कारण उनके कोई बच्चा नहीं था। एक दिन साहूकारनी अपने पड़ोसन के घर गई। उस दिन सकट चौथ था। वह पड़ोसन सकट चौथ की पूजा करके कथा सुन रही थी। तब साहूकारनी ने पड़ोसन से पूछा, तुम क्या कर रही हो? तब पड़ोसन बोली कि आज सकट चौथ है, इसलिए कहानी सुन रही हूँ। तो साहूकारनी बोली कि चौथ का व्रत करने से क्या होता है? तो पड़ोसन ने कहा कि यह व्रत करने से अन्न, धन, सुहाग, पुत्र सब मिलता है। तब साहूकारनी ने कहा, यदि मेरा गर्भ रह जाएगा तो मैं सवा सेर तिलकुट करूँगी और चौथ का व्रत भी रखूँगी। श्री गणेश भगवान जी की कृपा से साहूकारनी गर्भवती हो गई। तो वह बोली कि मेरा लड़का हो जाए तो मैं ढाई सेर तिलकुट करूँगी। कुछ दिन बाद उसके लड़का हो गया। तब वह बोली कि हे चौथ भगवान, जब मेरे बेटे का विवाह होगा तो मैं सवा पाँच सेर का तिलकुट करूंगी। कुछ वर्षों के बाद उसके बेटे का विवाह तय हो गया और उसका बेटा विवाह करने चला गया, लेकिन साहूकारनी ने तिलकुट नहीं किया। इसी कारण से चौथ देवता क्रोधित हो गए और उन्होंने फेरे से उसके बेटे को उठा लिया और पीपल के पेड़ पर बिठा दिया। तब सभी लोग वर को खोजने लगे, लेकिन वह नहीं मिला। तब हताश होकर सारे लोग अपने अपने घर लौट आए। इधर जिस लड़की से उस साहूकारनी के बेटे का विवाह होने वाला था, वह अपनी सहेलियों के साथ गणगौर पूजन के लिए जंगल में दूब लेने गई। तभी रास्ते में एक पीपल के पेड़ से आवाज़ आई, आ मेरी अर्धब्याही। यह बात सुनकर जब लड़की अपने घर आई, उसके बाद से वह धीरे धीरे सूख कर कांटा होने लगी। एक दिन लड़की की माँ ने कहा कि मैं तुझे अच्छा अच्छा खिलाती हूँ, अच्छा अच्छा पहनाती हूँ, फिर भी तू सूखती जा रही है, ऐसा क्यों? तब वह लड़की अपने माँ से बोली कि हे माँ, जब भी मैं दूब लेने जंगल में जाती हूँ तो पीपल के पेड़ से एक आदमी बोलता है कि आ मेरी अर्ध ब्याही। उसने मेहंदी लगा रखी है, सेहरा भी बांध रखा है। तब उसकी माँ ने पीपल के पेड़ के पास जाकर देखा कि यह तो उसका जमाई है। तब उस लड़की की माँ ने अपने जमाई से कहा, यहाँ क्यों बैठा है? मेरी बेटी तो अर्ध ब्याही कर दी और अब क्या लेगा? साहूकारनी का बेटा बोला, मेरी माँ ने चौथ का तिलकुट बोला था लेकिन नहीं किया, इसलिए चौथ माता ने नाराज होकर मुझे यहाँ बिठा दिया है। यह सुनकर उसकी लड़की की माँ साहूकारनी के घर गई और उससे पूछा कि तुमने सकट चौथ का कुछ बोला था क्या? तब साहूकारनी बोली, तिलकुट बोला था। उसके बाद साहूकारनी बोली कि यदि मेरा बेटा आ जाए तो मैं ढाई मन का तिलकुट करूंगी। इससे श्री गणेश भगवान प्रसन्न हो गए और उसके बेटे को फेरे में लाकर बैठा दिया। बेटे का विवाह धूमधाम से हो गया। जब साहूकारनी के बेटे और बहू घर आ गए, तब साहूकारनी ने ढाई मन का तिलकुट किया और बोली कि हे चौथ देवता, अपने आशीर्वाद से मेरे बेटे बहू घर आए हैं, जिससे मैं हमेशा तिलकुट करके व्रत करूंगी। इसके बाद से सारे नगरवासियों ने तिलकुट के साथ सकट चौथ व्रत करना प्रारंभ कर दिया। हे सकट चौथ, जिस तरह साहूकारनी को बेटे और बहू से मिलवाया है, वैसे सबको मिलवाना। इस कथा को कहने और सुनने वाले का भी भला करना। बोलो सकट चौथ की जय, बोलो गणेश भगवान की जय। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें। साथ ही साथ इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ अवश्य शेयर करें और हमारे YouTube channel world best magic से जुड़ने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को अवश्य क्लिक करें और साथ ही साथ घंटी का बटन दबा दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मुलाकात होगी किसी नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।